स्वामलेकूम आज मैं आपके साथ देन बनों की रैस्पी शेयर करूंगी और मसाला इंबली की चट्नी सब कुछ ही मैं घर पर भी नाना बताऊंगी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजे और इंग्रेडियन्ट सूपर मैंचन भी करती जाओंगी यह है जी सुक सब्सक्राइब करेंगी तब आप समय रहता है कि मसाला बनता है इससे ना तो आपके कोई घर पर बना हूँ मसाला है ठीक है तो जी उसके बाद में इंडी के चट्नी बनाना बताऊंगी इसके इंग्रेडियोट्स भी आपको साइट पर मैंशन की बने जरारे होंगे मैं इसको चान लोगी बनाकर और आप अगर चानी में अच्छी तरह से ना चान पाएं तो इसके इलावा जाली का कपड़ा होता है उसमें ले लीजिए इसको चान लेजी बिल्कुल लम्स वगएरा कुछ भी ना रह जाएं इस तरह से आपने जाली का कपड़ा लेना है उसमें आपने इसको ची तरह से चान लेना है और लम्स वगएरा बिल्कुल ना रहें उसका बिल्कुल लिकोडी जो होगा वो इस तरह से आ जाए तो बहुत ही मज़े कि ये इमरी की चटनी भी तियार है जिसके अंदर मैंने साल्ट रैड चीली पाउडर वगरा एड किया है और बानी वगरा एड किया है तो ये तियार हो चुकी है मेरी चटनी अब जो मुझे बल्ले बनाने के लिए इंग्रीडियन्स की जरूरत है उसके लिए आपको चाहिए एक कप बेसन और मिठा सोडा और रैड चिली फलेक्स जो होते सुकी मिर्चें पीस पाउडर बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा डालना है बहुत जादा नहीं डालना और साल्ट आपने जरूर डालना है तो जी मैं लाइट हलके हाथों से फिर इसको मैश करते चाहना है जीस तरह से मैं आपको तकाउंगी से मुझे तरह से पेस्ट होना चाहिए इसका बिसमिल मैंने थोड़ा से एक ही चुटकी मैंने जीरा डाल लिया है और एक ही चुटकी मैंने नमक डालना है और जो मिठा सोड़ा है वहाफ टेबल स्पून आप डाल लीजिए गार क्योंकि उससे जो हैं फूले और मज़े के बनेंगे एक तम बिल्कुल भीशूप्रेवे कापरी क पानी आपने अपने ख़रा एकिछ — इसको आपने शुरू करते ही जातेने है रावी मजसें स्हाल मजसे को ऑनाक है बहुत ही मज़े की टेस्टी बले बन जाएंगे तो मैंने इस तरह से आपका पेस्ट जो है वह थीक होना चाहिए देख सकते हैं आप के मैंने किस तरह से बनाया है अब मैं जीब गी या ओयल जो भी आप यूज़ करते हैं उसको पहले अच्छी तरह गरम कर लीजिए ताके वह अच्छी तरह गरम होगा तो उतने ही बले फूलेंगे और उपर की तरह फूद ही आते रहेंगे आप देख सकते हैं कितने मज़े की फूल चुके हैं कलर जो मैं आपको दिखाऊंगी वह वाला कलर होना चाहिए अल्की इसी आँच में आपने इसको पकाना है ताके यह अच्छी तरह अंदर तक जल जाएं और बिल्कुल सड़े नहीं इनका गोर्डन ब्राउन कलर होना चाहिए इसको मैं सब को फ्राई करती जाऊंगी और ए टीरिय gests की जरूरत है जिनमें वह बले डालेंगे आप डही में साल्ट आपने डालना मैं और असके इलावा गासार जालना मैं दषी तो और वैसे भी रम्जान में यह मैं बना रहे हूं देंग डालेनी है थोड़ा सा दूर डालेगा पानी की वजए दूर डालेंगे क्योंकि बहुत ज़दा सोफ्त बनेंगे बहुत मज़े के बनेंगे और इनी के अंदर इनको भीगोना है आपने पानी में बिल्कुल नहीं इत्याल डीला है पुट्लों को डालते जाना ऑर जो हमने पेस्ट बनाए और जाना है दहीं का माशाला से रेसिपी हो गई है त्यार है एक चीज़ घर पर बनाई है बिलकुल और गैनिक और कोई भी सिहत के लिए मज़र नहीं है यह चीज़ें बहुत ही मज़े की हैं इंच्वाइब कीजिए और जी जरूर ट्राइब कीजिएगा मेरे साथ भी शेयर कीजिएगा और दौ झाल